बिना घर खरीदे करें real estate में निवेश, बनाए पैसा ही पैसा। जान लें इन्वेस्टमेंट्स के चार Smart Options. आजकल हर वर्ग के लोग property में पैसा लगाने से गुरेज नहीं कर रहे हैं। मतलब साफ है, हर उम्र के लोगों के बीच निवेश के लिए पहला विकल्प बन चुकी है property. बता दें कि कम उम्र में ही property में इन्वेस्ट करना पैसा बनाने का सबसे बेहतरीन तरीका है। इसलिए अपने करियर की शुरुआत में ही युवा वर्ग property में निवेश करके एक अच्छा रिटर्न हासिल कर सकते हैं। अतः property में निवेश करना लोगों की पहली पसंद बन चुका है। बता दें कि लोग property में निवेश दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तरीका यह है कि plot या घर खरीदकर निवेश करना। दूसरा तरीका है बिना property खरीदे भी अन्य माध्यमों के जरिए निवेश करना। इस स्टोरी में हम आपको बिना property खरीदे निवेश करने के चार Smart Options के बारे में बताने जा रहे हैं। पहला, real estate सलाहकारों के संपर्क में रहें। real estate में निवेश करने को लेकर सबसे बड़ी बात यह है कि आपको पहले property से जुड़ी समझ होनी चाहिए। इसके लिए हमेशा real estate सलाहकारों से संपर्क बनाए रखें। ऐसा करने से आपको समय-समय पर निवेश के नए और उपयुक्त अवसरों की जानकारी मिलती रहेगी। दूसरा, किराए से कमाई। घर खरीदना property में निवेश का सबसे बेहतरीन तरीका माना जाता है। ये बात सभी जानते हैं कि युवाओं को घर खरीदने में सबसे बड़ी दिक्कत down payment के लिए पर्याप्त पैसा बचाने की होती है। बावजूद इसके यदि आप एक बार घर के मालिक बन जाते हैं, फिर उसके एक हिस्से को किराए पर देकर अच्छा पैसा बना सकते हैं। ऐसा करने से आपके शेष अथवा सभी आवासीय खर्चों की भरपाई होने लगती है। तीसरा, बिना property खरीदे कैसे करें निवेश। युवा निवेशक बिना घर अथवा property खरीदे भी कुछ अन्य विकल्प के जरिए निवेश से लाभ उठा सकते हैं। यह संभव है कि बहुत से युवाओं के पास घर खरीदने के लिए एक मुश्त पैसा नहीं होता है। ऐसे में वो R I I T, real estate fund या मॉर्गेज बॉन्ड के जरिए अच्छा रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। जानिए क्या है आर ई I T यानी real estate investment trust. R E I T एक ऐसा बिजनेस है जहां से आप अचल संपत्तियों का स्वामित्व, संचालन, प्रबंधन और लाभ प्राप्त करते हैं। ज्यादातर I R I T stock एक्सचेंजों का कारोबार करते हैं, जिसके तहत आप कम पूंजी के साथ ऑनलाइन खरीदारी कर सकते हैं। real estate निवेश ट्रस्ट उन युवा निदेशकों के लिए जो real estate में निवेश के लिए प्रतिबद्ध हैं और अपने इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में बदलाव लाना चाहते हैं।
कमर्शियल, रिटेल और रेसिडेंशियल property में करें निवेश। निवेशकों को कमर्शियल, रिटेल और रेजिडेंशियल property में निवेश करने पर जोर देना चाहिए। रेजिडेंशियल property के मुकाबले कमर्शियल real estate में निवेश करने से जबरदस्त लाभ मिलता है। हालांकि real estate में निवेश करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन यदि आप जितनी जल्दी शुरुआत करेंगे, लंबी अवधि के बाद एक बेहतरीन रिटर्न मिलने की संभावना काफी बढ़ जाएगी। इस तरह के और अपडेट्स के लिए कृपया अपने Airr News चैनल को सब्सक्राइब करें और जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो तत्काल सूचना के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। क्या real estate में निवेश करके लंबी अवधि के बाद बेहतरीन रिटर्न प्राप्त किया जा सकता है? कमेंट्स करें।